वेलकम बेक गाइज मैं हूँ आपका दोस्त विक्रम I hope you all are doing good इस वीडियो में आपके साथ शेर करूंगा प्रोफेशनल लाइट लिक कलेक्शन पैक जिसमें बिलेंगी आपको 300 प्लस लाइट लिक वीडियो इन लाइट लिक वीडियो को आप यूज़ कर सकते हैं वैडिंग, प्री वैडिंग, मुजिक वीडियो इस एक सिंगल पैक को डाउनलोड करने के बाद आपको किसी भी और लाइट लिक पैक की रिक्वाइरमेंट नहीं पड़ेगी क्योंकि मैंने इसमें एड की है सबसे अमेजिंग अमेजिंग लाइट लिक वीडियो इन लाइट लिक्स का लिंक आपको मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वहाँ से आप इन्हें कर सकते हैं डाउनलोड और इन लाइट लिक्स को किस तरीके से करना है यूज वो मैं आपको बताऊंगा आगे वीडियो में ये गाईज वीडियो रहेगी शौट बट ये है गाईज बहुत ही इन्फरमेटिव वीडियो अगर हैं आप एक वीडियो एडिटर तो आपके पास इस टाइप की लाइट लिक्स वीडियो जरूर होनी चाहिए अपनी वीडियो को क्रेटिव बनाने के लिए इन Light Link वीडियो को आप अपनी किसी भी Boring से Boring वीडियो पर एड़ करके उसे बना सकते हैं एक Interesting और Attractive वीडियो बिना देरी किये चलते हैं सिधा Premiere Pro में और एक दो Light Link वीडियो अपलाए करके देखते हैं अपनी वीडियो में कि क्या चेंज आता है Light Link वीडियो को अपलाए करने के बाल और क्या है इसको अपलाए करने का Method So guys, यह है हमारी वीडियो जिसके ओपर आज हम अपलाए करना सीखेंगे Light Leak Videos Light Leak Videos को हम तब अपलाए करेंगे जब हमारी जो वीडियो है वो हो जाएगी रेडी चाहे वो हो Wedding Video, Music Video, Commercial Ad या फिर किसी भी टाइप की वीडियो हो जब आपकी वीडियो रेडी हो जाएगी तब आप Light Leaks को यूज करेंगे अपनी वीडियो को थोड़ा सा और अच्छा क्रियेटिव बनाने के लिए Like this, जैसे कि यहाँ पर यह हमारी फूटेज है अभी अगर आप देखेंगे तो इस फूटेज के उपर कोई भी ऐसा effect नहीं दिख रहा, जिससे थोड़ा सा lightning effect दिखे तो यहाँ पर मैंने कुछ light leak videos import कर दी हुई है, पहले ही यहाँ पर आप देख सकते हैं, इन्हें ही मैं use करूँगा इस वीडियो के उपर सबसे पहले इसे try करते हैं, जैसे यह है हमारी light leak videos इसे मैं इसे मैं select करूँगा और drag कर दूँगा इस वीडियो के उपर इस तरीके से तो drag करने के बाद अब आप आएंगे इस वीडियो के effects and control panel में light leak के light leak के effects and control panel में आने के बाद आप आएंगे blend mode में और यहां पर आप select करेंगे screen को, screen करती अगर आप देखेंगे तो अब हमारी video जो है, वो visible हो चुकी है so यहां से अब अब play करके देखते हैं, एक बरी so अब अगर आप देखेंगे तो यहां पर आपको एक effect दिख रहा होगा video के उपर, बट अभी यह बहुत ज्यादा hard है, so इसे हम करेंगे थोड़ा सा soft opacity डाउन करके यहां पर आपको मिलेगी opacity इसे आप कर सकते हैं 20% थोड़ा सा light करने के लिए so opacity 20% करने के बाद अब अगर आप देखेंगे तो video के उपर आपको दिख रहा होगा, यहां पर एक lightning effect, इसे थोड़ा सा और increase करते हैं, duration को so दिख रहा होगा आपको effect और इसी तरीके से यहां पर आपको मिलेंगे बहुत सारे effects, इसे apply करते हैं, bouquet effect को same, उसी तरीके से आपने simple करना है, drag so drag करने के बाद आप जाएंगे इस layer के effects and control panel में, blend mode, और यहां पर आप करेंगे screen, so screen करने के बाद यहां पर opacity कर देंगे, आप around 20%, so so यहां पर अभी आपको दिख रहे होंगे कुछ bouquet effects, इसको मैं तोड़ा सा duration और बढ़ाता हूँ so देखें, यहां पर आपको एक bouquet effect दिख रहा होगा और इसी तरीके से आप इन सभी light leak videos को use कर सकते हैं अपनी video में, so guys in light leak के साथ आप अपनी videos में transition भी create कर सकते हैं और create कर सकते हैं beautiful से effect, यह जो आपको light leaks मिलेंगी, यह होंगी around 300 plus light leaks, सारी videos इसको आप one by one play करके देखें, एक बार ही मैं आपको दुबारा से दिखा देता हूँ यह है guys हमारी वो सारी light leaks, यहां पर आप देख सकते हैं वो सारी आपको light leaks मिलेंगी single one pack में